मैं आपको एक ऐसी स्ट्रेटजी बताने वाला हूं जिसको यूज करके आप 24 into seven quality leads generate कर सकते हो अपने बिजनेस के लिए। इस स्ट्रेटजी को यूज करके हम अपने बहुत सारे क्लाइंट्स के लिए 24 घंटे leads जनरेट करते हैं और यही सेम स्ट्रेटजी हम खुद यूज करते हैं अपने बिजनेस के लिए। So if you are a business owner and want to generate leads 24 into seven, I will show you exactly ये स्ट्रेटजी कैसे इंप्लीमेंट हो सकती है। मैं पूरा आपको प्लान ऑफ एक्शन शेयर करने वाला हूं। सो सपोज ये आपका बिजनेस है, ठीक है। तो अगर बिजनेस में Lead जनरेट करनी है तो, तो उसके लिए एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है marketing, ठीक है। marketing को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, digital marketing और एक आ जाती है ऑफलाइन marketing, ठीक है। अब ऑफलाइन marketing हो सकता है आपको मुझसे बेटर कोई बता दे, बट digital marketing में मैं आपको वो बताने वाला हूं जो हाईली अपडेटेड कंटेंट, ना कि जो आउटडेटेड हो चुका है। मैंने अभी तक तीन चार सौ बिजनेस के साथ काम किया है, पिछले सात सालों से digital marketing कर रहा हूं। अभी रिसेंटली मैं शार्क टैंक में भी गया था, वर्डप्रेस ने एज अ स्पीकर मुझे इनवाइट किया था। सो मैं आपको वो कंटेंट शेयर करने वाला हूं जो आज के टाइम बिजनेसेस के लिए वर्क कर रहा है। सो अगर आपको 24 घंटे Lead जनरेट करनी है अपने बिजनेस के लिए, तो यहां पर आपको पेड और ऑर्गेनिक दोनों ही सोर्सेज यूज करने पड़ेंगे, ठीक है। हमारे जितने भी क्लाइंट्स हैं हमने उनके लिए ऐसा ही मॉडल क्रिएट किया है जहां पे हम पेड और ऑर्गेनिक दोनों को यूज करके हम Lead जनरेट करते हैं। अब पेड में अगर मैं बात करूं तो दो तीन चीजें आ जाती हैं, ठीक है। एक आ जाता है आपका Google Ads, Facebook Ads, और अगर आपका बिजनेस सपोर्ट करता है या इस तरह का आपका बिजनेस तो LinkedIn Ads भी यूज कर सकते हो, वो भी इंडिया में बहुत पॉपुलर हो रहा है आज के टाइम। तो बेसिकली गूगल और मेटा, मेटा की जब मैं बात करता हूं तो मतलब कि फेसबुक और Instagram Ads, यही सबसे बड़े और मेजर प्लेयर हैं जहां से मैक्सिमम leads आती हैं बिजनेसेस को। तो यहां पर तो आप पैसे दे रहे हो, एड्स चला रहे हो, बट कब तक आप पैसे देते रहोगे? आज अगर आपको एक लीड सौ रुपए की आ रही है, डेफिनेटली अगले साल डेढ़ साल में उसकी कॉस्ट बढ़ जाएगी, वो डेढ़ सौ दो सौ रुपए की कॉस्ट हो जाएगी, कंपटीशन बढ़ेगा, ये सारे प्लेटफॉर्म्स की पॉलिसीज चेंज हो जाएंगी। तो अगर आप सिर्फ पेड marketing करते रहोगे, सिर्फ आप एड्स चलाते रहोगे, तो आपको 24 into seven नए क्लाइंट्स नहीं मिल पाएंगे। इसके लिए आपको ओवरऑल फोकस करना पड़ेगा। और उसके लिए दूसरी सबसे बड़ी चीज आती है, that is organic marketing. Organic marketing लोग कहते हैं आज के टाइम डेड हो चुकी है, बट हम अपने क्लाइंट्स के लिए यूज कर रहे हैं, हम अपने लिए यूज करते हैं organic marketing. And I know some of my clients जहां से उनको हर दिन नए क्लाइंट्स आते हैं, हर दिन वो नए नए क्लाइंट्स क्लोज करते रहते हैं। अभी ऑर्गेनिक में बहुत सारी चीजें आती हैं और आज भी लोग ऑर्गेनिक नाम पे क्या करते हैं, होली दिवाली के सिर्फ पोस्ट डालते हैं और उनको लगता है वहां से कस्टमर्स मिल जाएंगे। अभी मैं आपको वो बताने वाला हूं, तो जैसे मैंने आपको कहा मैं आपको वो बताने वाला हूं कि 2024 में जो वर्क कर रहा है। तो सबसे पहला है जीबीपी, ठीक है, आपकी गूगल बिजनेस प्रोफाइल। तो आपकी गूगल बिजनेस प्रोफाइल क्रिएटेड होनी चाहिए। सपोज देखो ये हमारे लोकेशन के आसपास बहुत सारे स्किन क्लिनिक्स हैं, ठीक है।
अब इनकी गूगल माई बिजनेस प्रोफाइल बनी हुई है, इन पे वेबसाइट है, डायरेक्शन है, कॉल है, एड्रेस पड़ा हुआ है और यहाँ पे रिव्यूज भी देखो तो बहुत सारे रिव्यूज हैं। तो गूगल माई बिजनेस प्रोफाइल बना के आप यहाँ पे कर सकते हो लोकल एसईओ, ठीक है। ये आज के टाइम बहुत वर्क करता है, बट प्रॉब्लम यही होती है जो इंसान marketing करता है वो सिर्फ एक ही चीज करता है और उसी पे फोकस करता रहता है, वो सिर्फ एसईओ ही करते रहेंगे। तो आपको सिर्फ एक चीज फोकस नहीं करना है, अभी आपको दूसरी चीज पे शिफ्ट हो जाना है। तो देखो ब्लॉग्स, ब्लॉगिंग लोग कहते हैं डेड हो गए हैं, ब्लॉग लोग नहीं पढ़ते हैं, बट आज भी ब्लॉग्स चलते हैं, आज भी लोग ब्लॉग्स पे ट्रैफिक जाता है। So if you want blog, नीचे ब्लॉगिंग टाइप करो, मैं आपको ऐसे ब्लॉग्स दिखा दूंगा जहां पे अच्छा खासा ट्रैफिक दिन का आ रहा है और वहां से क्लाइंट्स मिलते हैं, वहां से leads आती हैं, वहां से लोग कन्वर्ट हो रहे हैं। क्योंकि आज भी ऐसी बहुत सारी ऑडियंस है जो गूगल पे सर्च करती है और ब्लॉग्स पे जाती है और वहां से डिसीजन लेते हैं। सो ब्लॉग एक बहुत अच्छा सोर्स है, बट आपको 2024 में एआई कंटेंट नहीं यूज करना है, आपको खुद ब्लॉग्स क्रिएट करने, लिखने, उसमें आपकी एक्सपर्टीज होनी चाहिए और ध्यान रहे वो प्रॉब्लम सॉल्यूशन के लिए होने चाहिए। खाली आप ज्ञान दोगे, आप बताओगे कि ये क्या होता है वो क्या होता है, तो शायद वो ब्लॉग कभी ना रैंक करे या, या वहां पर जो लोग आ भी रहे हैं वो कन्वर्ट ना हो। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट है रील्स, ठीक है। लोगों को लगता है रील्स सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए, बिल्कुल नहीं। रील्स का मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूं, इसको आप यूज करो, वहां से आपको भर भर के क्लाइंट आने वाले हैं। देखो अगर रील्स आप सिर्फ एंटरटेनमेंट वाली बनाते रहोगे, सिर्फ मीम्स बनाते रहोगे, तो लोग आएंगे एंटरटेनमेंट के जैसा उसको कंज्यूम करके और चले जाने वाले हैं। अगर आप बहुत सीरियस रील बनाओगे, आप बहुत ज्ञान दोगे, शायद उस पर कभी व्यूज ही ना आए। तो आपको क्या करना है, आपको यूज करना है टोफू, मोफू और वोफू, ठीक है। मैं समझाता हूँ, top of the funnel, middle of the funnel और बॉटम ऑफ द फनल। आपको 50% कंटेंट ऐसा बनाना है जो न्यूज में, जो सेंसेशनल टॉपिक हो या जो एकदम लेटेस्ट कुछ चल रहा हो मार्केट में। सपोज अभी ओलंपिक्स गेम्स हुए या फिर कहीं कोई वॉर हो रहा है, कहीं पे कुछ भी हुआ है, आपको उससे कनेक्ट करके जो मार्केट में ट्रेंडिंग टॉपिक हो उससे कनेक्ट करके अपने बिजनेस के लिए कंटेंट क्रिएट करना है, ठीक है। तो सबसे ज्यादा कंटेंट आपको बनाना है टोफू पे, ठीक है। अभी लोग कहेंगे कि यार ये कंटेंट बनाने से बिजनेस कैसे आएगा, मैं आपको बताता हूँ। फिर आपको फोकस करना है मोफू पे। मोफू क्या होता है, आप ऐसा कंटेंट बनाओ जो आपके बिजनेस से रिलेटेड हो या आपके इंडस्ट्री से रिलेटेड हो, ठीक है। आपकी इंडस्ट्री में क्या हो रहा है, क्या अलग हो रहा है, क्या इनोवेशन हुआ, क्या नया हुआ, तो आप तीस परसेंट कंटेंट वो बनाओ। अब लास्ट में आता है बोफू, ठीक है, बॉटम ऑफ द फनल। ये लगभग आप बीस परसेंट कंटेंट बना सकते हो, ठीक है। ये बीस परसेंट कंटेंट आपको बनाना चाहिए जिसमें आपकी सक्सेस स्टोरीज, आपके अचीवमेंट्स, आप ये सब दिखाओ। तो क्या है, आप बहुत ज्यादा ऑडियंस अट्रैक्ट करोगे टॉप ऑफ द फनल से। मिडिल ऑफ द फनल में थोड़ा उनको आप अपने बिजनेस के बारे में बताओगे, आपने इंडस्ट्री के बारे में बताओगे, और जो आपका लास्ट ट्वेंटी परसेंट कंटेंट है वो कन्वर्ट करेगा और फिल्टर करेगा जो ऑडियंस सबसे ऊपर से आ रही है। तो रील्स को अगर स्मार्टली यूज किया जाए तो आज भी बहुत बड़ा सोर्स है। जब मैं रील्स की बात कर रहा हूं तो आप शॉर्ट्स भी यूज कर सकते हो, आप एक नया यूट्यूब चैनल बना के शॉर्ट्स भी क्रिएट करो। और अब मैं फोर्थ जो चीज बताने वाला हूं उसको बहुत कम बिजनेसेस यूज कर रहे हैं, ठीक है, एक यूट्यूब चैनल, ठीक है। देखो मेरे वीडियोस ही हैं, मेरे वीडियोस कौन देखता है, जिसको digital marketing के बारे में सीखना है, उसको प्रॉब्लम आ रही है, उसका बिजनेस नहीं ग्रो कर रहा है, या फिर वो फ्रीलांसर है, एजेंसी ओनर है। तो आसपास आप उठा के देख लो, आपके जितने भी कॉम्पिटिटर है, कोई भी एक्चुअल यूट्यूब पे अच्छा कंटेंट नहीं बना रहा होगा, कोई भी ऐसा नहीं होगा कि एक डेढ़ साल से एक्टिव है, और जितने लोग भी क्रिएट कर रहे हैं वो वहां से बहुत high quality leads जनरेट कर रहे हैं। ऐसे बहुत सारे क्लाइंट्स हैं जिनको हमने प्रॉपर यूट्यूब चैनल सेटअप कराया, हमने उनका पूरा यूट्यूब का प्रोसेस बनवाया। आपको हफ्ते में तीन वीडियो बनाने, इस तरह का वीडियो होना चाहिए, इस तरह का कंटेंट होना चाहिए, ऐसे एडिट होगा, ऐसे पब्लिश होगा। हमने पूरा यूट्यूब का प्रोसेस क्रिएट किया ऐसे बहुत सारे क्लाइंट्स के लिए, और लगभग अभी छह सात महीने होने वाले हैं, वहां से उनको भर भर के लीड्स आती हैं, क्योंकि उन्होंने ऐसा कंटेंट क्रिएट कर दिया है जहां से अगर वो सो भी रहे होंगे तो उनको लीड्स आती रहेंगी। ठीक है, तो बेसिकली ये एक पूरा प्लान है जिसमें हमारी कोशिश ये रहती है कि हम लोग हर प्लेटफॉर्म को टारगेट करें और पेड और ऑर्गेनिक दोनों सोर्सेस के थ्रू लीड जनरेट करें। ये गलती बहुत सारे बिजनेसेस कर रहे हैं, वो लोग सिर्फ एक चीज पे फोकस करते हैं, अगर रील बना रहे तो रील ही बनाते रहेंगे, कभी एड्स नहीं करेंगे, एड्स करेंगे तो कभी ऑर्गेनिक को नहीं टच करेंगे। बट जितने भी बिजनेस ओनर हैं, मुझे पता है शायद बहुत सारे लोगों को ये स्ट्रेटजी ऑलरेडी पता होगी, बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि यार ये चीज तो ऑलरेडी मुझे पता है, बट ये मैं इंप्लीमेंट कर रहा हूँ, इसको मैं एग्जीक्यूट कर रहा हूँ, यहाँ से रिजल्ट जनरेट हो रहे हैं। So if you are a business owner, if you are agency owner, freelancer, recommend this to your client, ask them to do a 360 degree digital marketing and see how their business grows. अगर आप चैनल पे नए हैं, just click on the subscribe button, क्योंकि मैं हर हफ्ते ऐसे वीडियो शेयर करता हूं जो digital marketing में भी ट्रेंड पे चल रहा है, जो digital marketing में सबसे एडवांस स्ट्रेटजीज है।